नमस्कार साथियों, जैसा कि आपने थंबनेल और टाइटल में देखा, हम पढ़ रहे थे कार्बोहाइड्रेट। कल दोस्तों कार्बोहाइड्रेट का पार्ट टू कंप्लीट हो गया। पार्ट टू में हमने जाना कार्बोहाइड्रेट की सबसे छोटी इकाई कौन सी है, कार्बोहाइड्रेट की कमी से कौन सा रोग होता है, कार्बोहाइड्रेट की अधिकता से कौन सा रोग होता है, कार्बोहाइड्रेट का मुख्य कार्य क्या है, दोस्तों कार्बोहाइड्रेट का पाचन किस तरीके से होता है। इतने सारे क्वेश्चन दोस्तों हमने पार्ट टू में बहुत अच्छे से कवर किए। दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं कार्बोहाइड्रेट की तीसरी क्लास में कार्बोहाइड्रेट के प्रकार के बारे में। दोस्तों वीडियो शुरू से लेकर के एंड तक देखना, प्रत्येक क्वेश्चन का दो बार रिवीजन करवाने वाला हूं, विवरण सहित बिल्कुल आसान भाषा में आपको एक एक चीज अच्छे से समझ में आने वाली है। दोस्तों अगर आपने यहाँ पर कार्बोहाइड्रेट पढ़ लिया तो दोस्तों आगे आपको कहीं पर भी कार्बोहाइड्रेट पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। दोस्तों इस वीडियो में लिए हुए सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट व सिलेक्टेड है। आप कोई सी भी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हो, आपके लिए ये वीडियो यूजफुल होने वाली है। दोस्तों आज हम शुरुआत करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 11 से, क्योंकि क्वेश्चन नंबर 10 तक पार्ट टू में हमने कंप्लीट कर लिए थे। आइए दोस्तों आज शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर 11 से। बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों आपकी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। क्वेश्चन नंबर 11 कहता है कार्बोहाइड्रेट के कितने प्रकार होते हैं। Option number A दो, ऑप्शन नंबर बी तीन, ऑप्शन नंबर सी चार, ऑप्शन नंबर डी पांच। तो भैया आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी तीन। दोस्तों जो कार्बोहाइड्रेट होता है, इस कार्बोहाइड्रेट को सेकेराइड के आधार पर, सेकेराइड के आधार पर दोस्तों कितने भागों में बांटा है? तीन भागों में बांटा है। मैंने क्या कहा दोस्तों कि आपका जो कार्बोहाइड्रेट है, इस कार्बोहाइड्रेट को सेकेराइड के आधार पर दोस्तों तीन भागों में बांटा गया है। कितने भागों में बांटा गया है दोस्तों? तीन भागों में बांटा गया है। नंबर एक पर बात करते हैं दोस्तों मोनोसेकेराइड की। मोनोसेकेराइड की दोस्तों जो मोनोसेकेराइड होता है इसमें सेकेराइड की एक इकाई भाग लेती है, इसमें सेकेराइड की एक इकाई भाग लेती है। बात क्लियर है। एग्जाम्पल दो दोस्तों मैं तो ग्लूकोज, फ्रक्टोज और गैलेक्टोज। नंबर दो पर बात करूं दोस्तों मैं तो ओलिगोसेकेराइड आता है, ओलिगोसेकेराइड आता है। इसमें दोस्तों सेकेराइड की दो से तो अधिक, और 10 से कम इकाइयां भाग लेती है। इसमें 2 से तो अधिक और दोस्तों 10 से कम इकाइयां भाग लेती है दोस्तों ओलिगोसेकेराइड में। अगर दोस्तों 2 सेकेराइड की इकाइयां मिल जाती है तो दोस्तों उसे कहा जाता है डाइसेकेराइड, डाइसेकेराइड। अगर दोस्तों सेकेराइड की 3 इकाइयां मिल जाती है तो उसे कहा जाता है दोस्तों ट्राइसेकेराइड। इस तरीके से दोस्तों ये चलता रहता है 9 तक। आपसे एग्जाम में जो पूछा जाता है दोस्तों वो पूछा जाता है जब दोस्तों 2 सेकेराइड इकाइयां मिल जाती है तब बन जाता है डाइसेकेराइड, और डाइसेकेराइड आपसे एग्जाम में पूछा जाता है। इसके एग्जाम्पल देख लीजिए। एग्जाम्पल है ग्लूकोज, सॉरी लेक्टोज शर्करा, माल्टोज शर्करा और सुक्रोज शर्करा। ये किसके एग्जाम्पल है दोस्तों? ये डाइसेकेराइड के एग्जाम्पल है। नंबर 3 पर बात करते हैं दोस्तों हम पॉलीसेकेराइड की। पॉलीसेकेराइड की पॉलीसेकेराइड में क्या होता है दोस्तों, 10 से अधिक सेकेराइड की इकाइयां भाग लेती है। 10 से अधिक इसमें सेकेराइड की इकाइयां भाग लेती है। इसके एग्जाम्पल है दोस्तों स्टार्च, जिसे दोस्तों पेड़ पौधों का संचित भोज्य पदार्थ भी कहा जाता है, ग्लाइकोजन और दोस्तों सेल्यूलोज। आशा करता हूं दोस्तों ये सारी बातें आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। दोस्तों एक बार और रिवीजन करवाने वाला हूं, उससे पहले आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए दोस्तों, बहुत अच्छी कहानी है। दोस्तों मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि भैया कार्बोहाइड्रेट के कितने प्रकार होते हैं, तो दोस्तों कार्बोहाइड्रेट के 3 प्रकार होते हैं और दोस्तों ये प्रकार सेकेराइड के आधार पर होते हैं। किसके आधार पर होते हैं दोस्तों? सेकेराइड के आधार पर होते हैं 3 प्रकार कार्बोहाइड्रेट के। नंबर 1 पर बात करो दोस्तों तो मोनोसेकेराइड, इसमें दोस्तों सेकेराइड की एक इकाई भाग लेती है। एग्जाम्पल है ग्लूकोज, फ्रक्टोज और गैलेक्टोज, ये आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। नंबर 2 पर बात करें ओलिगोसेकेराइड, तो इसमें दोस्तों सेकेराइड की 2 से अधिक और 10 से कम इकाइयां भाग लेती है ओलिगोसेकेराइड। जब दोस्तों 2 इकाई शामिल हो सेकेराइड की तब निर्माण होता है दोस्तों डाइसेकेराइड का। जब दोस्तों 3 इकाइयां शामिल हो सेकेराइड की तब निर्माण होता है दोस्तों ट्राइसेकेराइड का। उसी तरीके से 4 इकाई शामिल होती है तो टेट्रासेकेराइड का निर्माण होता है। उसी तरीके से दोस्तों ये 9 तक चलता रहता है। आपसे एग्जाम में जो पूछा जाता है दोस्तों वो पूछा जाता है 2 सेकेराइड। जब 2 इकाइयां सेकेराइड की जुड़ जाती है दोस्तों तो डाइसेकेराइड का निर्माण होता है और डाइसेकेराइड के ही एग्जाम्पल आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं, इनसे ज्यादा आपसे एग्जाम में नहीं पूछे जाते। डाइसेकेराइड के उदाहरण देख लीजिए दोस्तों, लेक्टोज शर्करा, माल्टोज शर्करा और सुक्रोज शर्करा।
अब बात करते हैं नंबर तीन पर पॉलीसेकेराइड की। पॉलीसेकेराइड में दोस्तों सेकेराइड की दस से अधिक इकाइयां भाग लेती है। एग्जाम्पल है स्टार्च, ग्लाइकोजन और सेलुलोज। आशा करता हूं दोस्तों ये क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। दोस्तों अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर बारह की। आइए देखिए दोस्तों, दोस्तों आपसे एग्जाम में इस प्रकार के क्वेश्चन अधिकांश पूछे जाते हैं। आजकल का ये ट्रेंड चल रहा है दोस्तों इस प्रकार के क्वेश्चनों का। कार्बोहाइड्रेट से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों और अच्छा क्वेश्चन भी है। दोस्तों क्वेश्चन नंबर बारह कहता है कि निम्न में से मोनोसेकेराइड के उदाहरण नहीं है। ऑप्शन नंबर एक ग्लूकोज, option number B fructose, option number C galactose, option number D lactose. तो भैया आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी लेक्टोज। क्योंकि दोस्तों अभी पिछले क्वेश्चन में मैंने बताया था कि दोस्तों जो मोनोसेकेराइड है, जो मोनोसेकेराइड है इसमें दोस्तों सेकेराइड की एक इकाई भाग लेती है। कितनी इकाई भाग लेती है? एक इकाई भाग लेती है। और उसमें मैंने एग्जाम्पल दिया था दोस्तों ग्लूकोज, फ्रक्टोज और गैलेक्टोज। बात क्लियर है? ये दोस्तों सभी मोनोसेकेराइड का उदाहरण है। और ऑप्शन नंबर डी है दोस्तों लेक्टोज। ये लेक्टोज दोस्तों डाइसेकेराइड का उदाहरण है, डाइसेकेराइड का उदाहरण है। दोस्तों लेक्टोज बना होता है ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज से। किससे बना होता है दोस्तों? ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज से बना होता है। तो दोस्तों ये एग्जाम्पल आपको याद करने हैं, इस प्रकार के क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। आशा करता हूं दोस्तों ये क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। दोस्तों अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह की। जैसा कि दोस्तों मैंने पिछले क्वेश्चन में कहा कि इस प्रकार के क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे गए हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर तेरह कहता है कि निम्न में से डाइसेकेराइड का उदाहरण नहीं है। Option number A lactose, option number B maltose, option number C sucrose, option number D glucose. तो दोस्तों आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा डी ग्लूकोज, क्योंकि दोस्तों जो ग्लूकोज होता है ये दोस्तों मोनोसेकेराइड का उदाहरण है। किसका उदाहरण है? मोनोसेकेराइड का उदाहरण है। जबकि मैंने पूछा आपसे कि डाइसेकेराइड का उदाहरण नहीं है, तो दोस्तों डाइसेकेराइड का उदाहरण बिल्कुल ये नहीं है क्योंकि मोनोसेकेराइड का उदाहरण है। और दोस्तों ये तीनों जो है ये दोस्तों डाइसेकेराइड के उदाहरण है। किसके उदाहरण है? डाइसेकेराइड के उदाहरण है। इसमें दोस्तों सेकेराइड की दो इकाइयां शामिल होती है। दोस्तों जो लेक्टोज होता है ये बना होता है ग्लूकोज, ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज से।
बात क्लियर है। माल्टोज जो बना होता है दोस्तों ये बना होता है ग्लूकोज प्लस ग्लूकोज से, और दोस्तों जो सुक्रोज होता है ये बना होता है ग्लूकोज प्लस फ्रक्टोज से। बात क्लियर है। माल लैक्टोज बना होता है दोस्तों ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज से, माल्टोज बना होता है दोस्तों ग्लूकोज प्लस ग्लूकोज से, सुक्रोज बना होता है दोस्तों ग्लूकोज प्लस फ्रक्टोज से। दोस्तों जो ग्लूकोज होता है ये ग्लूकोज दोस्तों मोनोसेकेराइड का उदाहरण है। तो दोस्तों आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी ग्लूकोज, क्योंकि आपसे क्वेश्चन ने पूछा है कि निम्न में से डाइसेकेराइड का उदाहरण नहीं है, तो दोस्तों ग्लूकोज है मोनोसेकेराइड का उदाहरण है। आशा करता हूं दोस्तों ये क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। दोस्तों अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह की। देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर चौदह क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर चौदह कहता है कि निम्न में से पॉलीसेकेराइड का उदाहरण है। Option number A starch, option number B glycogen, option number C cellulose, option number D उपरोक्त सभी। तो भैया आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी, क्योंकि दोस्तों स्टार्च भी पॉलीसेकेराइड का उदाहरण है, ग्लाइकोजन भी पॉलीसेकेराइड का उदाहरण है, सेल्यूलोज भी दोस्तों पॉलीसेकेराइड का उदाहरण है। दोस्तों जो स्टार्च होता है ये दोस्तों पेड़ पौधों का पेड़ पौधों का संचित भोज्य पदार्थ होता है, संचित भोज्य पदार्थ होता है। दोस्तों डायरेक्ट आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि पेड़ पौधों का संचित भोज्य पदार्थ कौन सा है। ऑप्शन आ गया स्टार्च, ग्लाइकोजन, सेल्यूलोज, कोई नहीं। तो भैया आपका राइट आंसर होगा स्टार्च। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए दोस्तों कि जंतुओं का जंतुओं का संचित भोज्य पदार्थ कौन सा होता है, जंतुओं का संचित भोज्य पदार्थ कौन सा होता है, तो दोस्तों जंतुओं का संचित भोज्य पदार्थ होता है ग्लाइकोजन। ये दोस्तों बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार लगा लीजिए। रेलवे में ना जाने कितनी बार ये क्वेश्चन आए हैं दोस्तों, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भैया दोनों। सेल्यूलोज की बात करूं दोस्तों, पेड़ पौधे होते हैं, इन पेड़ पौधों की दोस्तों जो कोशिका भित्ति होती है, पेड़ पौधों की जो कोशिका भित्ति होती है, या फिर दोस्तों मैं कहूँ कि जो प्लांट सेल होती है उनकी जो कोशिका भित्ति होती है दोस्तों वो सेल्यूलोज की बनी हुई होती है। किसकी बनी हुई होती है दोस्तों? सेल्यूलोज की बनी हुई होती है। आशा करता हूं दोस्तों ये क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। पॉलीसेकेराइड के तीनों उदाहरण है, स्टार्च भी है, इसे दोस्तों पेड़ पौधों का संचित भोज्य पदार्थ कहा जाता है, ग्लाइकोजन है, इसे दोस्तों जंतुओं का संचित भोज्य पदार्थ कहा जाता है, सेलुलोज होते हैं दोस्तों जो प्लांट सेल होते हैं उन प्लांट सेल की जो कोशिका भित्ति होती है वो सेलुलोज की बनी हुई होती है। ये तीनों ही दोस्तों पॉलीसेकेराइड के उदाहरण है, इसलिए आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर।
दोस्तों आज का हमारा अंतिम क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पंद्रह। आइए देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या कहता है। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। दोस्तों यार एक बात करनी है आपसे, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है ना यार तो वीडियो को लाइक कर दिया करो प्लीज, और चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना, तभी तो हमारी वीडियो आपके पास टाइम टू टाइम पहुंचेगी। बेल आइकन को भी दबा लिया करो और एक छोटे भाई के लिए एक प्यारा सा कमेंट कर दिया करो। इतना सा तो आपका फर्ज बनता है यार, कोई पैसे थोड़ी ना ले रहा हूँ, सब काम फोकट का अपने यहाँ तो, चाहे आज चाहे कल चाहे परसों, देख लेना यकीन ना हो तो। क्वेश्चन नंबर पंद्रह कहता है गुड़ चीनी शहद गन्ना में कौन सी शर्करा पाई जाती है? ऑप्शन नंबर ए सुक्रोज शर्करा, ऑप्शन नंबर बी माल्टोज शर्करा, ऑप्शन नंबर सी लेक्टोज शर्करा, ऑप्शन नंबर डी कोई नहीं। तो भैया आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए सुक्रोज शर्करा। सुक्रोज शर्करा होती है दोस्तों, ये गुड़ में पाई जाती है, चीनी में पाई जाती है, शहद में पाई जाती है, गन्ना में पाई जाती है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि भैया जो मूंगफली होती है, मूंगफली जो बादाम होती है, इसमें कौन सी शर्करा पाई जाती है दोस्तों, तो इसमें माल्टोज शर्करा पाई जाती है। कौन सी शर्करा पाई जाती है दोस्तों? माल्टोज शर्करा पाई जाती है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए दोस्तों कि दूध में कौन सी शर्करा पाई जाती है, तो दोस्तों दूध में शर्करा पाई जाती है लेक्टोज शर्करा। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये क्वेश्चन बहुत आसान था, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर देना, आपके छोटे भाई के लिए एक प्यारा सा कमेंट कर देना, चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना। बहुत अच्छी अच्छी वीडियो आपके लिए मैं लाता रहूँगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।